Hello everyone, welcome to Indian kitchen by Rachna Gilotra. Bhindi तो हम सभी बनाते ही हैं, आज हम इसे एक अलग तरह से बनाएंगे। इस तरह से ये बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनती है। तो आज हम बनाएंगे besan wali bhindi. तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैंने 300 ग्राम bhindi ली है, जिसे मैंने अच्छी तरह से धोकर सुखा लिया है। अब हम इस bhindi का ऊपर का और नीचे का भाग काटकर अलग कर देंगे और इस तरह से इसको लंबाई में दो पीसेस में काट लेंगे। इस तरह हमें इस सारी bhindi को दो पीसेस में काटना है। ये bhindi अगर बीज वाली हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि बीज भी फ्राई होने के बाद बहुत टेस्टी लगते हैं। अब हम इस bhindi को एक बॉल में डालेंगे और इस bhindi में हमें सूखे मसाले ऐड करने हैं। सबसे पहले इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून हल्दी, दो टीस्पून नमक, एक से डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून Garam masala, एक टीस्पून भुना हुआ जीरा पाउडर और थोड़ी सी हींग डालेंगे। एक टीस्पून अजवाइन, इसे हम हाथ से इस तरह से मसल कर डाल देंगे। अब हम इसमें चार से छः बड़े चम्मच बेसन डालेंगे और इसे हाथ से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि बेसन की कोटिंग bhindi के ऊपर अच्छी तरह से लग जाए। इसके लिए हम हल्का सा पानी डालेंगे जिससे बेसन गीला होकर bhindi पर अच्छी तरह से चिपक जाएगा। यहाँ हम एक बात का ध्यान रखते हैं, जितना सूखा मसाला हम नॉर्मल bhindi ki sabji में डालते हैं इसमें उससे ज़्यादा ही डालना है, इसलिए आप इसको हल्का सा टेस्ट करके भी देख सकते हैं। ये देखिए, bhindi अच्छी तरह से बेसन से कोट हो गई है। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। कढ़ाई में ऑयल डालकर इसे थोड़ा गर्म होने देंगे और फिर इसमें bhindi डालेंगे और इसको धीरे-धीरे फ्राई होने देंगे। इसे हमें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है, क्योंकि अगर हम इसे लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो ये बहुत सूखी और कड़क हो जाएगी और अगर तेज़ फ्लेम पे करेंगे तो ये जल जाएगी।
अब इसे हम निकाल लेते हैं। जितना पॉसिबल हो उतना इस भिंडी का ऑयल ड्रेन कर दें। इस तरह से हमें थोड़ी-थोड़ी भिंडी डालकर सारी भिंडी को फ्राई करना है। ये बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनती है और ये बनाने में बहुत ही आसान है। अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। मैं आपसे मिलूंगी अगली वीडियो में एक नई recipe के साथ।